हालो औन वेलकम फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में जो कि टैर है हम सीखेंगे कि हम कैसे बनी हुई कमपणी को डिलीट कर सकते हैं, ठीक है बनी हुई कमपणी को डिलीट करने का एक बहुत ही आसान तरीका है, वो बैं आपको को देख पाएंगे जो की इस company के अंतरगत होई है यह दो entries बनी हुई है हम क्या करते हैं इस company को यह delete कर देते हैं तो company को delete करने का बहुत ही simple सा formula है आप keyboard से F3 button press कीजिए और यहाँ से navigation button का प्रयोग करते हुए alter company पर आजाएए जैसे यह alter company करेंगे इस तरह से यह alteration mode पर open हो जाएगी company ठीक है अब आपको keyboard से क्या प्रेस करना है alt और d ठीक है ध्यान दीजेगा keyboard से आपको क्या प्रेस करना है alt और d यह button प्रेस करना यह पूछेगा कि क्या आप इस company को delete करना चाहते हैं तो आप yes पर क्लिक कर दें यह enter प्रेस कर देंगे यह पूछेगा are you sure तो yes कर दीजिए बस आपकी company हो जाएगे delete तो आप देख सकते है आदी एंडस जो company अमारी थी वो delete हो चुकी है ठीक है इस तरह से हम company को delete कर सकते हैं उमीद करता हूँ यह बात आपके समझ में आ गई होगी कि company को कैसे delete किया जाया है अगर वीडियो पसंद आए तो शेयर करें thank you for watching